अगर इस बिजनस को अपना बनाना चाहते हैं और आप इन 18 राजियों में से हैं जैसे मैं उसकी लिस्ट आप देख सकते हैं ये लिस्ट है आपका जब जो है उत्तरप्रदेश है बिहार चतिसगर जारकंड इसे लगाई जो है ये 18 स्टेट में 18 स्टेट में आपको ये SST अपनी ब्रांच ओपन करेगी जिसके लिए उन लोगों के अप्लिकेशन इन्वाइ आपके सामने बहुत अच्छा opportunity है बहुत अच्छा मौका है तो आप कर सकते हैं लेकिन इसमें कुछ terms condition भी है आपके application जो है 6 नमबर तक office में submit हो जाना चाहिए 6 नमबर के बाद कोई भी application submit नहीं किया जाएगा हर एक application जब भी आप अगर आपके उस state के district के हैं तो आप application यह दे सकते हैं अब इसमें जान लेते हैं कि इसमें क्या क्या benefit होगा अगर branch की आप लेते हैं उस state में तो आपको क्या benefits हो सकते हैं क्या आप पढ़ाएंगे वहाँ पी क्या चीज़ें होगी तो उसमें जो mostly जो का health safety, health safety से related होगा, fire safety management courses होंगे, electrical diploma courses होंगे, language training होंगे, web tech and development के courses होंगे, autocads होंगे, चाहें वो civils के हो, mechanicals के हो, यह सारे platform आपको मिलेगे, सबसे बड़ी बात है कि आपको इस business के साथ, आपको SST की वह पूरी team मिल जाती है, जो आपको support करेगी, जिसे कि SST का एक management team होगा, ज किसी भी business को आगे बढ़ाने के लिए, किसी भी नए काम को सुरुवात करने के लिए, हमें manpower के जरुवत होती है, हमें पैसे के जरुवत होती है, और supporting body के जरुवत होती है, तो SST ये सारी सुभिदाएं आपको provide करेगा, SST में QCT team होगी, जो आपको proper guidance करेगी, कि आपकी training quality कैसे होनी चीए, result based कैसे training होनी चीए, और साथ सबसे बड़ी बात जो है, वह international norms को हम लोग फालू करेंगे, जो भी SST के अंतरगत जो technical course होगे, यदि आप जो है, health safety management का course कर रहे हैं, या आप fire safety management का course कर रहे हैं, या फिर जो कुछ भी आपका नहीं, electrical course कर रहे है, electrical engineering accelerated या डि label होंगे, जो all over world में, यदि आप, आपके हां से, यानि SST से, अगर कोई भी pass out होगा, तो उसको काफी opportunity मिलने की possibilities बनती है, क्योंकि हमें साथ, SST, अपनी training quality के लिए है, आपके 113 देशों में, ये काफी चर्चा में रहता है, और बहुत अच्छे results भी मिलते हैं, तो आपको इन सारी course को चलाने का permission मिलेगा, आप इन course को govern कर सकते हैं, और निस्टी तरोप से, यदि आपने health safety management का course कर लिया है, fire safety course management का course कर लिया है, या electrical का course कर लिया है, या English के language training से, अगर इन में से कोई भी technical qualification आपके पास हैं, वो skills हैं, तो आप हमारे साथ जुड सकते हैं, ये उस application में आपको अपना name, अपना address, district, state और क्या चीज़ आपके specialization है, expertise किस चीज़ में है, क्या health safety में है, fire safety में है, या technical जो कुछ भी है, वो link करके पूरा detail अपने current का photo लगा करके वो application आप मुझे mail कर देंगे, sst.devariya.gmail.com application fees होगी, आपकी 38,600 रुपे, जो non-refundable होगी, जिन लोगों के application submit कर लिए जाएंगे, यदि हार एक चीज़ सही पाई जाती है, और हमारी team जो है, उसे verify करती है, तो हम उसको permission देंगे, उसको हम branch देने के लिए सहमत्य देंगे, और हम उसका support भी करेंगे, वो हमारे family के members हो होगे हार एक चीज, अब सबसे बड़ी बात क्या है, कि जब हम एक नया business सुरू करते हैं, एक नया college सुरू करेंगे, एक नया branch सुरू करेंगे, तो आपको तमाम तरगी चीज़ों की जरुवत पड़ती है, वो सारी चीज़ें कमियां जो है, आपकी SST पूरा कर देती है, क तो आपकी जो भी पढ़ाई की quality है, जो भी चीज़ें है, उस चीज़ को आपको बताने का काम करेगी, और वो टीम जो है, एक साल में दो बार आपके हां विजट करेगी, और जाकर वहां की इस्तिती को देखेगी, अगर कोई दिक्कत होता है, तो उसे कैसे improve करना है, वो सा की जो training team है, वो उन्हें train करने का काम भी करेगी, तो ये सारे चीज़ें आपको मिल जाती है, दूसरी बात सबसे हार एक चीज़ online और काफे transparency के साथ आपको ये मिलेगा, आपको आपको खुद की website मिलेगी, आपके payment transactions से related जो कुछ भी है, वो online मिलेगा, offline mode में भी आप जबल वहाँ पर नहीं है, तो अधरवाई ये सारी चीज़ वहुत ही बेहतर है किसी भी business को grow करने के लिए, तो यदि आप इन 18 राजियों में से पहले पार्ट में है, पहले चरण में हम 18 राजियों पर बात करेंगे, और इन 18 राजियों में हम हर एक district में ये branch open करेंगे, फ सामने बहुत ही अच्छा मौका है, तो अगर आप इंटरस्टेड है, बिजनस, safety college के business में आने में, technical branch चलाने में, तो आपके लिए काफी अच्छा मौका है, आपको करना भी कुछ नहीं, सीधा सा आपका application डालना है, और application की बाद से आपको application की fees जो होती है, वो 38,600 रुपे only Indian currency आपको pay करना है, और ये payment आप bank के थुरू कर सकते हैं, online payment करने के बाद अपनी application में, आप जो है, उसका transaction ID mention कर दें, या आप अगर branch भी जाके जमा करना चाहते हैं, तो वहाँ cash जमा करने के बाद से, वहाँ से रिसे जरूर प्राप्त कर लें, तो ये सारी चीजे हैं, य एक साथ काम करेंगे, हम आपके साथ जुड़े रहेंगे, और हम आपके साथ मिलकर काम करेंगे, हम अपने देश में भी काम करेंगे, और ग्लोबल में भी काम करेंगे, इंटरनेशनली भी वर्क करेंगे, और ये इसकी जो जितने लोगों का जो फार्म सेलेक्ट होगा, जो है sst4u.com पर sst4u.in पर पब्लिस हो जाएगी जिससे आपको यह पता चलियागा कि मुझे यह ब्रांच मिल चुका है जिन लोगों को ब्रांच नहीं मिलेगा और उनकी फी सब्मिट है अप्लिकेशन उनके पैसे वापस हो जाएंगे लेकिन जिनका सेलेक्शन हो गया है प्रॉसेस में आ गया क्योंकि यह भी आप जानते हैं कि एक डिस्टिक में हम एक ही लोगों को ब्रांच दे सकते हैं एक या मैक्सिमम दो दे सकते हैं तो यह डिपेंड करता ह का यह रहरो आपके दिमाइग में आएगा कि आखिर कौन से लोग है जो इसके लिए अप्लिकेबल होंगे क्या तो पहली बात जो लोग पहले से कॉलेज चला रहे हैं। यदि आप पहले से कोई स्कूल चला रहे हैं कॉलेज चला रहे हैं तो प्लीज आप इस अप्लिकेशन फार्म को न भरें क्योंकि आपका फार्म रिजेक्ट हो जाएगा आपको नहीं मिलेगा ठीक है दूसरी बात ये सिर्फ उन लोगों के लिए क्योंकि ये जो गदम है वो बेरोजगारी के खिलाफ है वो बेरोजगारी के और रास्ट हित में समर्पित है वहोसे लोग और यहां देश से भी सपोर्ट कर रहा है कि आपने देश से बेरोजगारी को हम हमेशा के लिए हटाएं खत्म करें ये सब भी हमारे देश में नहीं होना चाहिए तो ये जो ब् 35,600 रुपए का application fees दे करके अपनी branch के लिए apply कर सकते हैं और फिर उसके बाद process होगा जो भी terms condition और contract होगा with return होगा उसको फिर sst के साथ आपको follow करना होगा तो ये तमाम तरग की बाते हैं जिसको आप जो है मिल करके उस training में उस seminar में आप हर एक चीज़ को जान सकते हैं समझ सक तो पहली बाद वही लोग applicable है जो बेरोजगार है पहली इसकी eligibility होगी कि यह branch किसको मिलेगा तो जो बेरोजगार है उसे ही यह branch मिलेगा और साथ ही अगर वो technical है तब भी मिलेगा यदि non-technical है और फिर भी बेरोजगार है तो उन्हें किसी न किसी course की training जरूर लेनी होगी त तो वो जो आपको work course की training आपके SST के expert आपको provide करेंगे तो 18 राज्यों में ये चीज़ open हो रही है बहुत दिनों से इस पे हम लोग work कर रहे थे और आपने देखा भी होगा कि इसके बीच में हमने कोई video नहीं दिया आपको आपसे हमें बात नहीं कर पाया तो इस कारण क्या था कि मेरा 18 राज्यों का ये दौरा था और उन राज्यों के लोगों से मिलना उनके स्तिती को समझना और ये पूरी management को ब्यवस्तित करने में काफी work गुजर गया और सारा जब process complete हो गया तब हम हाजिर हैं आपके साथ आपके साथ मिलके काम करने के लिए आप क्योंकि आप अब हमारे परिवार में आने के लिए दयार हैं आप लोग के बहुत से लोगों के question थे कि मैं हरियाना से हूँ राजस्तान से हूँ जारकंट से हूँ बिहार से हूँ मैं अपने district में branch चोपेब करना चाहता हूं सर क्या branch मिलेगा तो जब आप मिलता था कि process में है जल्दी ही आप जरूरत है हमें कदम बढ़ाने की आपको नौकरी की तलास है आपको रोजगार की तलास है और मुझे मेहनती और मेहनत करने वाले लोगों की तलास है तो यदि आपको ऐसा लगता है कि आप एक perfect person है ब्रांच चलाने के लिए आप एक ownership बन के काम करेंगी आप business owner और उस support के बाद एक बेहतर career और एक बेहतर जीवन आपका इंतजार कर रहा है आप अपने जीवन को नई दिशा दे सकते हैं इसी के साथ ही dear student and my dear friends आप से हम इजाज़त चाहेंगे और कुना हम हाजिर होंगे आपके साथ कुछ नई चीज़ों को लेकर अभी तक हम लोग ब और कोशिस करूँगा कि आपके सभी प्रस्णों का जबाब दे पाऊंग और आपको हर एक बात बता सकूँँ तो आप तयार हो जाएगे क्योंकि जिस चीज़ का आपको इंतजार था वह वक्त आपको आगया जी हाँ एक बार मैं फिर याद दिलाना चाहूँगा 6 नौंब अबर के बाद अगर कोई अप्लिकेशन आता है उस पे विचार नहीं किया जाएगा अप्लिकेशन फीस आपकी होती है 38,600 रुपे इसको दो तरह से आप पेमेंट कर सकते हैं और बैंक में भी जाकर के आप ये पेमेंट डिपाजिट कर सकते हैं वहाँ से ट्रांजेक्शन अडिड ले सकते हैं बैंक के अकवाँ डिपाजिट कर सकते हैं और जल्दी करिए क्योंकि समय कम है और लोगों की सं honesty जादा है तो हमारी जो प्रियालिटी होगी पहली प्रात्मित्पा होगी जो पहले अप्लिकेशन हमारे पास आएंगे उन पर हम सबसे पहले विचार करेंगे दूसरी बात मैं बताना चाहूंगा कि जिनके पास college हैं पहले से प्लीज वो apply न करें क्योंकि हम मजबूर हैं हमारी policy कुछ इस तरीके के हैं जो लोग बेरोजगार हैं हम उन्हें ही यह मौका देंगे और दूसरी बात मै बताऊं आपको लगबक 12,000 से लेके 16,000 लोगों को इन 18 राजियों में काम करने का मौका मिलेगा क्योंकि कोई एक आदमी business owner बनेगा लेकि उसमें काम करने वालों लोगों की संक्या अच्छी होगी तो ये भी आप तयार हैं आपको भी मौका मिलेगा अगर आप business owner नहीं बन अच्छी तो इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा नेक्स वीडियो में हम पुना हाजर होते हैं तब तक लिए application तयार रखिए और जल्द से जल्द आप भेज दिया जी हाँ ये application की सुरवात आपकी जो है next day यानि 25 तारिक से हो जाएगी आज 25 तारिक है और 25 आज से ही आप application submit कर सकते हैं करना क्या है बहुत से सीधी सी बात एक बात में बता दूँ आपको application जो डालना है आपको mail करिए mail में अपना name लिखिए name लिखने के बाद से अपना name father name address complete address लिखिए क्या education है आपकी वो लिख डालिए और उसके बाद से किस चीज में आप expert है क् electrical की training में expert है या कोई language में है back development में है या किस भी कोई technical hand होना चाहिए साथ में आपका मतलब बेरोजगार होना ये ये काफी माइने रखता है अगर आप किसी सरकारी service में है government में की job में है तब भी आपको ये नहीं मिलेगा कोई college चलाते हैं और आपका जो history है कोई college चला रहे तब भी आपको ये नहीं मिलेगा ये बिल्कुल उनहीं को मिलेगा जो बिल्कुल नय बिल्कुल fresh और बेरोजगार है अब तक वो कहीं काम नहीं किये हाँ उन लोगों को ये brand जरूर मिल सकता है जिनोंने सौदी में बाहर के देशों में कुछ दिनों तक काम किया है नौकरी भी आपके साथ होंगे आपसे मिलेंगे आपके सहर में आपके ब्रांच पर मैं आपके साथ ट्रेनिंग सेमिनार भी करूँगा ओ भी बिल्कुल free of course मैं आपसे मिलूगा उमीद है कि आपको जिस चीज का इंतजार था वह मौका आपके सामने आ गया तो हमें इजाजत दीज जैहिं जैपान